और आप सब कैसे हो? I hope आप सब अच्छे ही होंगे। और आज मैंने अभी एक वीडियो का एंड किया है, तो ब्लॉग एंड किया है, तो अभी मैं जा रही हूँ Besan ki barfi बनाने। तो आप लोग बताइएगा मुझे ज़रूर कि मेरी बर्फ़ी आप लोगों को कैसी लगी, मेरी रेसिपी आप लोगों को बनाने का तरीका मेरा कैसा लगा आप लोगों को। और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा। भाई भूल जाती हूँ कैमरे के सामने कि क्या बोलना है, सब याद रहता है लेकिन कैमरे के सामने आते सब भूल जाते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, बर्फ़ी बनाते हैं फिर।
तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे घी ले लिया है आधी कटोरी, और एक कटोरी मेरे पास चीनी है, और ये बेसन है उससे बड़ी एक कटोरी, और नारियल आप अपने हिसाब से ले लीजिए, और इलायची को मैंने कूट लिया है। और फिर मैं इधर गैस पे चाशनी पकाने के लिए चढ़ा दूँगी। तो जितनी मैंने चीनी ली है उतना ही मैं पानी इसमें लूँगी। एक कटोरी चीनी है तो एक कटोरी मैंने पानी इसमें लिया है। और इधर जब तक मेरी चाशनी तैयार हो रही होगी तो उधर मैं बेसन भून लूँगी तब तक। और अब मैं गैस पे कढ़ाई चढ़ा दूँगी और कढ़ाई गर्म होने के बाद मैं इसमें घी डाल दूँगी। घी को भी मैं अच्छे से गर्म होने दूँगी और फिर उसमें मैं बेसन ऐड कर दूँगी। जो मैंने बेसन लिया, बेसन को मैंने पहले से ही छान लिया है अच्छे से। तो आप लोग भी पहले बेसन को छान के ही भूंजिए उसमें। तो अब मैं इसमें बेसन भी डाल दूँगी और बेसन को मैं मीडियम फ्लेम पे भूंजूँगी और अच्छे से भूनना है इसे हमें खुशबू आने तक। इसमें टाइम लगेगा लेकिन आपको अच्छे से बेसन को भूनना है। तो हम जब तक बेसन भून रहे हैं तो चाशनी को भी बीच बीच में चलाते रहेंगे, चेक करते रहेंगे। और जब ये बेसन हमारा भुन जाएगा तो इधर हमारी चाशनी भी बढ़िया से पक गई है। तो मैं इधर गैस को बंद करके कढ़ाई को नीचे उतार लूँगी। उसके बाद इसमें चा, चाशनी को डालूँगी, क्योंकि गैस ऑन पे अगर हम चाशनी डालेंगे तो इसमें गुलटियाँ पड़ जाएंगी, इसमें गुलटियाँ नहीं पड़नी चाहिए। तो आराम से इसे गैस से नीचे उतार लीजिए कढ़ाई को, फिर आप इसमें चाशनी ऐड करिए और अच्छे से इसको मिक्स करिए, गांठें ना पड़े इसमें, गुलटियाँ नहीं पड़नी चाहिए। चलाते रहिए इसको, अच्छे से चला के मिक्स कर लीजिए बढ़िया से।
फिर जब आपको लगे कि हाँ हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया, तब आप गैस पे इसे चढ़ाइए, फिर इसे भूंजिए। और कढ़ाई छोड़ने तक हमको इसको फिर से अच्छे से पकाना है। जब हमारा कढ़ाई छोड़ने लगे अच्छे से तो लगे कि हाँ पक गई है हमारी बर्फ़ी, जमने के लिए तैयार है अब हमारी। यहाँ Besan ki barfi, besan ki barfi बहुत टेस्टी होती है, तो आप लोग भी बनाइए, ट्राई करिएगा ज़रूर। तो यहाँ मैंने पहले से ही घी में मैंने प्लेट लगा ली है और अब मैं इसमें इलायची भी ऐड कर दूँगी। और आप भी पहले जिसमें भी जमाना है आपको उसमें घी लगा के उसको चिकना कर लीजिए, ग्रीस कर लीजिए अच्छे से। फिर जो ये बेसन हमने भूंजा है अच्छे से उसको उस थाली में हम मैं पलट लूँगी। तो मैं यहाँ पे अब ग्रीस की हुई प्लेट में ये जो बेसन है मेरा भुंजा हुआ, इसको मैं इसमें पलट दूँगी और फिर मैं एक कटोरी से की मदद से चिकना करके उसको बराबर कर लूँगी। तो यहाँ पे बर्फ़ी बनके तैयार है, इसको सेट कर लिया। मैंने जो नारियल को घिस रखा था उसको मैं इसके ऊपर अच्छे से फैला दूंगी और उसको हाथों से भी थोड़ा सा दबा दूंगी ताकि वो गिरे ना इधर उधर। फिर आप इसे अपने मन चाहे हिसाब से काटिए, स्क्वायर में, ट्रायंगल में, जिस हिसाब से आप काटना चाहते हैं उस हिसाब से इसको काट सकते हैं।
तो मेरी बर्फ़ी यहाँ बनके तैयार है और मैंने इसको स्क्वायर शेप में कट कर लिया है। और आप लोग को अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को मेरे सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो बस मैं मिलती हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय दोस्तों।